कोरोना संक्रमण से लड़ने के लिए हमें अपने शरीर के Immune system को मजबूत करना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि इम्यूनिटी कमज़ोर होने पर शरीर आसानी से किसी भी वायरस की चंगुल में आ सकता है। यहाँ हम दिनचर्या से जुड़ी उन आसान कामों और प्रभावों के बारे में बात करेंगे जिन्हें आप घर में रहकर कर सकते हैं और अपने शरीर को कोविड 19 से लड़ने के लिए तैयार कर सकते हैं और अपनी इम्यून पावर को बूस्ट कर सकते हैं। आइए जानते हैं कैसे हम अपनी इम्यून के पावर को बढ़ा सकते हैं। मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के हिसाब से जो माइल्ड कोविड इन्फेक्शन के मरीज हैं वो घर पर ही ट्रीटमेंट लेने से ठीक हो सकते हैं। इसलिए हम आपको यहाँ कुछ ऐसी टिप्स बताएंगे जो आपके Immune system को बूस्ट करेंगे। सबसे महत्वपूर्ण है प्रतिदिन एक रूटीन बनाएं। समय पर उठें, स्नान करें, थोड़ा घूमें फिरें और समय पर खाना खाएं। इस रूटीन को बनाए रखने से उदासीनता नहीं होगी और इससे आपका शरीर और आपका मन दोनों ही फ्रेश रहेंगे। दूसरी जरूरी बात है खाने का ध्यान। एक बैलेंस्ड डाइट रिकवरी के लिए बहुत जरूरी है। नाश्ते में सबसे पहले प्रोटीन डाइट लें। प्रोटीन से हमारे शरीर को ए लार्ज नाइन एमिनो एसिड मिलता है, जो हमारे शरीर में हेल्पर टी सेल्स को जनरेट करने में मदद करता है। ये टी सेल्स हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने वाले सेल्स को एनर्जी देते हैं। आप नाश्ते में दलिया, उबली हुई दालों के सलाद, साबुत अनाज और स्प्राउट्स खा सकते हैं। प्रोटीन के गरारे करें। प्रोटीन एक तरह से एंटीबैक्टीरियल भी है। बीटाडीन के गरारे करें। बीटाडीन एक तरह से एंटीबैक्टीरियल भी है और एंटीवायरल भी है। इससे गले में वायरल लोड कम होता है और बीटाडीन डालकर इसे तैयार करने के लिए एक पोर्शन बीटाडीन ती और तीन पोर्शन पानी को मिलाकर एक मिनट तक गार्गल करें। इससे आपके गले को राहत मिलेगी और गार्गल करने के पंद्रह मिनट तक कुछ खाएं पिए नहीं। ऐसा करने से इसका असर गले में बना रहेगा। लहसुन काफी मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट बनाकर Immune system को मजबूत बनाता है और बीमारियों से लड़ने की ताकत देता है। इसमें एलिसन नामक ऐसा तत्व पाया जाता है जो शरीर को इन्फेक्शन और बैक्टीरिया से लड़ने में सक्षम माना जाता है। पॉजिटिव विचार रखें। इन्फेक्शन से ठीक होने के लिए मन के पॉजिटिव होने का बहुत रोल होता है। घर पर रहते हुए आप ज़्यादा नेगेटिव खबरें ना सुनें और ना ही कोविड 19 से हो रही मौत या उससे संबंधित खबरों के बारे में ना पढ़ें। बेहतर होगा कि आप अच्छी-अच्छी किताबें पढ़ें, गेम खेलें, पहेलियाँ सुलझाएं या कोई कार्ड गेम खेलें। अपने परिजनों से फोन या वीडियो चैट के द्वारा जुड़े रहें, इससे आपकी रिकवरी में बहुत फायदा होगा। स्टार एनिस यानी चक्र फूल में शमिक एसिड नामक एक यौगिक पाया जाता है। पिछले पंद्रह वर्षों से इसका इस्तेमाल एंटीवायरल ड्रग्स को संश्लेषित करने के लिए किया जा रहा है। इसमें कई गुणकारी तत्व होते हैं जो कई तरह के रोगों से ठीक करने के लिए उपयोगी सिद्ध होते हैं। स्टार एनिस का इस्तेमाल मसाले के तौर पर थाई सूप, करी, सब्जी आदि बनाने में कर सकते हैं। इसके इसके अलावा स्टार एनिस के दो टुकड़ों को पानी में पंद्रह मिनट तक उबाल लें। पानी के गुनगुने हो जाने पर इसे पिएं। ऐसा करने से शरीर की इम्यूनिटी बूस्ट होती है। पालक में फॉलेट नाम ऐसा तत्व पाया जाता है जो शरीर में कई कोशिकाएं बनाने के साथ कोशिकाओं में मजबूत डीएनए की मरम्मत का भी काम करता है। फाइबर, आयरन, विटामिन सी शरीर को हर तरह से स्वस्थ बनाए रखते हैं। मशरूम व्हाइट ब्लड सेल्स को सक्रिय करने में सहायक होता है। इसमें सेलेनियम नामक मिनरल, एंटीऑक्सीडेंट तत्व, विटामिन बी, रिबोफ्लेविन और नाइसिन नामक तत्व पाए जाते हैं। एंटी एलिमेंट्री गुणों से भरपूर हल्दी में करक्यूमिन नामक एक कंपाउंड होता है जो शरीर के लिए कई तरह से फायदेमंद होता है। नियमित रूप से भोजन में हल्दी और काली मिर्च का प्रयोग स्वाद बनाने के साथ साथ Immune system को बूस्ट बनाता है। हल्दी वाला दूध Immune system को मजबूत बनाने के लिए अच्छा ऑप्शन माना जाता है। हल्दी और काली मिर्च Immune system को मजबूत बनाकर शरीर को वायरल इन्फेक्शन से लड़ने में मदद करता है। विटामिन सी युक्त चीजें इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए रामबाण मानी जाती हैं। संतरे, अमरूद, आंवला, बेरीज, नींबू आदि में विटामिन सी होता है। इसके अलावा आप अपनी डाइट में मोरिंगा, तुलसी, नीम, ग्रीन टी आदि चीज़ों को ले सकते हैं। इससे Immune system मजबूत होता है। Immune system को मजबूत बनाने के लिए तनाव मुक्त रहना बेहद ज़रूरी है। स्ट्रेस फ्री रहने से इम्यूनिटी बढ़ती है और शरीर किसी भी तरह के वायरल इन्फेक्शन के खतरे से दूर रहता है। वर्कलोड बढ़ने की वजह से अक्सर लोग कैफीन युक्त पेय पदार्थ का सेवन ज़्यादा करते हैं। इससे नींद की समस्या होने लगती है, जो तनाव का कारण बनता है और इम्यूनिटी कमज़ोर हो जाती है। इसके लिए कम से कम सात से आठ घंटे की नींद ज़रूरी लें।